नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bihari Nonstop News में। तो चलिए Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Bihar अनलॉक आठ में शादियों के लिए सरकार की नई गाइडलाइन जारी, इन नियमों का पालन करना होगा जरूरी। अभी तक लागू अनलॉक सात की समय सीमा 15 नवंबर को पूरी हो रही थी। 15 नवंबर को खत्म हो रहे अनलॉक सात से एक दिन पूर्व आपदा प्रबंधन समूह की बैठक के बाद नया गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। नया आदेश एक सप्ताह यानी कि 16 नवंबर से 22 नवंबर तक प्रभावी रहेगा। कोरोना संक्रमण की रोकथाम को लेकर राज्य सरकार ने नई गाइडलाइन जारी कर दी है। आपदा प्रबंधन समूह की बैठक के बाद गृह विभाग ने रविवार को कोविड को लेकर नई गाइडलाइन जारी की है। आपको बता दें कि शादी समारोह और श्राद्ध कार्यक्रमों में लोगों की मौजूदगी को लेकर कोई पाबंदी नहीं लगाई गई है। हालांकि विवाह समारोह के दौरान बारात में नाच गाने और डीजे की अनुमति अभी भी नहीं दी गई है। वहीं सभी स्कूल, कॉलेज, दुकानें, धार्मिक स्थल, shopping mall, park, restaurant, cinema hall आदि पहले की तरह सामान्य रूप से खुलते रहेंगे। गाइडलाइन के तहत दुकान आदि में भी सभी को मास्क पहनना होगा, साथ ही काउंटर पर सैनिटाइजर की व्यवस्था रखनी होगी और सोशल डिस्टेंसिंग के मानकों का पालन करना होगा। नीतीश सरकार का नया फरमान, जनप्रतिनिधियों को अब देना होगा सम्मान, खड़े होकर अफसर करेंगे सांसद और विधायक का स्वागत। अफसरशाही को लेकर सांसद और विधायक सवाल उठाते रहे हैं। यह आरोप भी लगाते रहे हैं कि राजकीय समारोह या बैठकों में उनके लिए स्थान आरक्षित नहीं किया जाता है और उनके साथ सम्मानजनक व्यवहार भी नहीं होता है। अब इस मामले में सामान्य प्रशासन विभाग ने एक निर्देश जारी किया है। प्रमंडलीय आयुक्त से लेकर जिलाधिकारियों को पत्र जारी किया गया है, जिसमें इस बात का जिक्र है कि Bihar में जनप्रतिनिधियों को सम्मान देना अनिवार्य होगा। अफसरों को सांसदों और विधायक का अभिवादन करना होगा। माननीय से मुलाकात के बाद बाहर तक छोड़कर आना होगा। Bihar में अफसरशाही का मुद्दा अक्सर उठता रहा है। अधिकारियों द्वारा बदसलूकी की शिकायत सांसद और विधायक करते रहे हैं। विधानसभा में भी इस दौरान यह मुद्दा उठाया गया था। बीते दिनों Bihar के मंत्री मदन सहनी ने तो अफसरों के व्यवहार से नाराज होकर इस्तीफे की पेशकश तक कर दी थी। मिली शिकायतों को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री Nitish kumar ने अधिकारियों के लिए गाइडलाइन भी जारी की है। Bihar सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी पत्र में बताया गया है कि सरकारी कर्मचारियों या पदाधिकारियों को सांसद सदस्यों और राज्य विधानमंडल के सदस्यों के साथ विनम्रता और शिष्टाचार का बर्ताव करना चाहिए। उनकी बातों को धैर्यपूर्वक सुनना और उन पर ध्यानपूर्वक विचार करना चाहिए।
बिहटा के एसिक हॉस्पिटल में अब होगी मेडिकल की पढ़ाई, एमबीबीएस की 100 सीटों के लिए होगा नामांकन। बिहटा के एसिक हॉस्पिटल में सत्र 2020-21 से 100 सीटों के मेडिकल कॉलेज को शुरू करने की अनुमति दी गई है। राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग ने एमबीबीएस की पढ़ाई शुरू किए जाने को लेकर अनुमति पत्र जारी किया है। बीजेपी सांसद और पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री रामकृपाल यादव को इसकी जानकारी दी गई है। राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग की ओर से यह बताया गया है कि इसी साल से बिहटा स्थित ईएसआईसी हॉस्पिटल में एमबीबीएस की 100 सीटों के लिए नामांकन होगा। मेडिकल कॉलेज खोलने की मंजूरी देने पर सांसद रामकृपाल यादव ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव के प्रति आभार व्यक्त किया। khagaria में कृषि विभाग ने की बड़ी कार्रवाई, एक ट्रक नकली खाद जब्त। कृषि विभाग ने सोमवार को khagaria में बड़ी कार्रवाई की है। कृषि विभाग ने khagaria स्थित एक गोदाम में रेड मारकर करीब 840 बोरा नकली डीएपी को जब्त किया है। इस दौरान बड़ी संख्या में पैकेजिंग का सामान और खाद की नकली हॉलमार्का लगा बोरा भी बरामद हुआ है। सारा माल एक ट्रक में लोड था। टीम ने ट्रक सहित पूरे माल को जब्त कर लिया है। मौके पर मौजूद पांच मजदूर सहित सात लोगों को हिरासत में लिया गया है। इस पूरे प्रकरण के दौरान कृषि विभाग के साथ स्थानीय पुलिस भी मौजूद रही। कृषि विभाग ने यह कार्रवाई मुफस्सिल थाना इलाके के संसारपुर गांव में की है। पावर सेक्टर में आत्मनिर्भर हुआ Bihar, अब बाजार से बिजली खरीदने की जरूरत नहीं। ऊर्जा के क्षेत्र में Bihar अब किसी पर निर्भर नहीं है। Bihar को अब बाजार से बिजली खरीदने की जरूरत नहीं है। बरौनी बिजली घर के बाद बाढ़ बिजली घर से बिजली की आपूर्ति शुरू होने के बाद Bihar की बाजार पर निर्भरता लगभग खत्म हो गई है। बाढ़ से 401 मेगावाट बिजली की सप्लाई के पहले बरौनी से भी Bihar को 250 मेगावाट की आपूर्ति इसी महीने शुरू हुई है। लगभग छह सौ इक्यावन मेगावाट की अतिरिक्त आपूर्ति के बाद Bihar की बिजली जरूरतें पूरी हो गई है। Bihar बाजार से 300 से 500 मेगावाट बिजली खरीद रहा था। शीघ्र ही उसे नवीनगर रेल बिजली कंपनी से भी 25 मेगावाट बिजली मिलने वाली है। यह बिजली घर बनकर तैयार हो चुका है और इसका ट्रायल भी सफल रहा। यहां से बिजली मिलने के बाद Bihar का केंद्रीय कोटा और बढ़ जाएगा। बाजार पर निर्भरता खत्म होने के बाद Bihar को रोजाना भारी भरकर राशि की बचत भी होगी। पिछले दिनों बिजली संकट के समय Bihar रोजाना 1000 से 1200 मेगावाट बिजली 20 रुपए प्रति यूनिट की दर से बाजार से ले रहा था। जो काम पुलिस नहीं कर पाई अब वह बच्चे करेंगे। Bihar में शराबबंदी को सफल बनाएंगे स्कूली बच्चे। यह बात सुनने में आपको थोड़ी अजीब जरूर लग सकती है, लेकिन खबर सौ फीसदी सही है। राज्य में शराबबंदी को सफल बनाने का जिम्मा पुलिस और प्रशासन के ऊपर था, लेकिन हाल के वक्त में जहरीली शराब कांड और अन्य मामलों ने पुलिस की विफलता को उजागर किया है। जो काम राज्य की पुलिस नहीं कर पाई अब उसे प्रदेश के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे करेंगे। दरअसल मुख्यमंत्री Nitish kumar ने पिछले दिनों में शराबबंदी कानून की समीक्षा को लेकर यह बात कही थी कि जन जागरूकता के अभियान में तेजी लाई जाएगी। अब राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले करीब दो करोड़ बच्चे मद्य निषेध के लिए जागरूकता दूत बनेंगे। नशामुक्त Bihar बनाने की मुहिम में शामिल होकर वे खुद ही इसको लेकर सजग होंगे और दूसरों को भी जागरूक करेंगे। नशा मुक्ति दिवस यानी कि 26 नवंबर को राज्य के सभी जिलों में मद्य निषेध के प्रति जागरूकता के लिए स्कूली बच्चे प्रभात फेरी निकालेंगे। 26 नवंबर की सुबह 8 से 9 बजे तक प्रभात फेरी निकाली जाएगी। इसमें बच्चों के हाथों में नारे और स्लोगनों का प्लेकार्ड होगा। इस कार्यक्रम के माध्यम से बच्चे बड़ों और समाज को नशा, खासकर मद्यपान से दूर रहने के लिए प्रेरित करेंगे। सरकार के निर्देश पर शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने मद्य निषेध को लेकर विभिन्न गतिविधियां पूरे नवंबर माह में संचालित करने का आदेश जिलों को दिया है। गौरतलब है कि मद्य निषेध अभियान का नोडल शिक्षा विभाग ही था और ऐतिहासिक मानव श्रृंखला इसी महकमे के संयोजन में बनी थी, जो लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज है। Bihar में बालू की किल्लत खत्म होने में अभी वक्त लगेगा, अगले साल से ही सामान्य होंगे हालात। Bihar में बालू खनन को लेकर सुप्रीम कोर्ट की हरी झंडी मिलने के बावजूद अभी इसकी किल्लत दूर होने में वक्त लगेगा। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद Bihar राज्य सरकार में बालू को सुलभ बनाने के लिए सक्रिय तो हो गई है, लेकिन इसे पटरी पर लाने में तकरीबन डेढ़ महीने का वक्त लग सकता है। आधिकारिक सूत्रों की माने तो अगले साल जनवरी महीने से ही Bihar में बालू को लेकर हालात सामान्य हो पाएंगे। नीतीश सरकार ने patna, भोजपुर, saran, rohtas, औरंगाबाद, गया, jamui और lakhisarai जिलों में बालू घाटों के सर्वेक्षण के आदेश दिए हैं। यह सर्वे जिलाधिकारी, जिला खनन पदाधिकारी और प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अधिकारियों की देखरेख में होगा। इस सर्वे के बाद हर जिले में बालू घाटों का माइनिंग प्लान सरकार करेगी। इसी प्लान के आधार पर बंदोबस्ती होगी। राज्य के आठ जिलों में बालू घाटों की सर्वे प्रक्रिया में लगभग डेढ़ महीने वक्त लगेगा। patna एयरपोर्ट का सात गुना बड़ा बन रहा टर्मिनल पर बड़े विमानों के उतरने का सपना नहीं होगा पूरा। देश के सबसे तेजी से बढ़ रहे एयरपोर्टों में से एक patna एयरपोर्ट भी है। इसी साल छठ के मौके पर यहां रिकॉर्ड यात्रियों की आवाजाही हुई है। यदि कोरोना की तीसरी लहर नहीं आई तो अगले वर्ष के अंत तक यहां यात्रियों की संख्या 50 लाख सालाना को पार करने की संभावना। इतने तेजी से बढ़ रहे पैसेंजर लोड को संभालने के लिए लगभग 800 करोड़ खर्च करके वर्तमान से सात गुना बड़ा आलीशान और अत्याधुनिक टर्मिनल भवन बन रहा है, जिसकी क्षमता 7 लाख की बजाय 80 लाख यात्रियों की आवाजाही लायक होगी, लेकिन रनवे छोटा का छोटा ही रहेगा। इसके विस्तार की कई योजनाएं बनी, पर जगह की कमी के कारण किसी को मंजूरी नहीं मिली और न ही आगे इसकी कोई गुंजाइश दिख रही है। ऐसे में मध्यम आकार के विमानों के लैंडिंग और टेक ऑफ से परेशानी आगे भी जारी रहेगी, जबकि बड़े विमान भविष्य में भी यहां उतर नहीं पाएंगे।
patna में हाथ पैर बांधकर हो रहा था महिला मरीज का इलाज, मौत के बाद दो डॉक्टर हिरासत में। छठ के बीच patna सिटी से मरीज के साथ दुर्व्यवहार और इलाज में लापरवाही से हुई मौत का मामला सामने आया है। patna सिटी के मोर्चा रोड स्थित लक्ष्मी इमरजेंसी हॉस्पिटल में एक महिला की मौत के बाद उसके परिजनों ने अस्पताल में जमकर हंगामा किया है। अस्पताल में तोड़फोड़ के साथ अस्पताल के दो डॉक्टरों के साथ जमकर मारपीट की गई। नर्स के साथ भी बदसलूकी की हुई है। सूचना मिलते ही चौक थाना की पुलिस मौके पर पहुंची और काफी मशक्कत के बाद मामले को शांत किया गया। दो डॉक्टर और मृतका के पति एवं पिता को थाने में रखा गया है। घटना के बारे में बताया जाता है कि बख्तियारपुर के सालिमपुर थाना क्षेत्र स्थित मिल्कीपुर गांव निवासी 30 वर्षीय चिंकी देवी को बेचैनी की हालत में जॉन्डिस के इलाज के लिए मंगलवार की सुबह 9 बजे लक्ष्मी इमरजेंसी हॉस्पिटल मोर्चा रोड में भर्ती किया गया था। इलाज के दौरान देर रात उनकी मौत हो गई। मृतका के पति ने अस्पताल की लापरवाही का आरोप लगाते हुए बताया कि अस्पताल में एडमिट करने के बाद अस्पताल के कर्मचारियों ने उनकी पत्नी का हाथ पैर बांध दिया था। अल्ट्रासाउंड के लिए एम्बुलेंस की व्यवस्था नहीं की गई। मरीज के ढाई घंटे तक तड़पने के बाद कहा गया कि एम्बुलेंस नहीं मिल रहा है। उसके बाद टेम्पो से राजेंद्र नगर जाकर अल्ट्रासाउंड करवाया गया। वहां रिपोर्ट में कुछ नहीं निकला। मरीज पानी मांगती रही, लेकिन डॉक्टरों ने हाथ नहीं खोला। मृतका के पिता ने बताया कि मेरी बेटी का हाथ पैर बांधने के कारण हार्ट अटैक हो गया। मेरी बेटी कई बार पैर हाथ खोलने के लिए मिन्नत करती रही, लेकिन यहाँ के लोग नहीं खोले और हम लोगों से कहा गया कि ऐसे ही इलाज होता है, हमारे यहाँ ठीक नहीं होगा तो कहीं भी ठीक नहीं होगा। Bihar में प्रसिद्ध सोनपुर मेले के आयोजन पर संशय बरकरार, लोग तैयार लेकिन प्रशासन बना मौन। Bihar के प्रसिद्ध सोनपुर मेले का आयोजन इस साल होगा या नहीं, इसे लेकर संशय बरकरार है। कोरोना महामारी के कारण बीते साल मेले का आयोजन नहीं हो सका था। वहीं इस साल लगातार दूसरी बार इस एशिया में फेम हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला के लगने पर संशय बरकरार है। कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर लगने वाले मेला में अब मुश्किल से 10 दिन बचे हुए हैं, लेकिन प्रशासनिक स्तर पर न कोई तैयारी है न सरकारी स्तर पर इस मेले के आयोजन की घोषणा हुई है। वहीं इस वर्ष मेले के आयोजन को लेकर स्थानीय लोग आक्रोशित हैं और इस साल हर हाल में मेले के आयोजन का संकल्प ले चुके हैं। स्थानीय लोग सरकारी स्तर पर मेले के आयोजन की मांग के लिए संघर्ष के साथ साथ अपने स्तर से निजी जमीन में मेला लगाए जाने की घोषणा कर चुके हैं। इसे लेकर विभिन्न दुकानदारों को आमंत्रित भी किया जा रहा है। आपको बता दें कि सोनपुर क्षेत्र के लकड़ी बाजार हो या लोहा बाजार या कश्मीरी मार्केट हो या बुलेन मार्केट या घोड़ा, गाय व बकरी, बैल आदि बाजार ये निजी जमीन में ही लगती है। सरकारी जमीन जिसे नखास के नाम से जानते हैं और मेला का हाट एरिया बोला जाता है, वहां सरकारी व निजी कंपनियों का स्टॉल व थिएटर आदि लगते हैं। बताते चले कि हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला की आयोजन की मांग को लेकर ग्रामीण यहां दो दो बार महाधरना दे चुके हैं। वहीं सरकार के विभिन्न मंत्रियों व मुख्यमंत्रियों से लगातार गुहार लगा रहे हैं। स्थानीय सांसद राजीव प्रताप रूडी से भी मिले हैं और साथ में मेले की आयोजन न होने पर सवाल उठा चुके हैं। वहीं मेला के लिए सोनपुर क्षेत्र के लोग करो या मरो के लिए तैयार हैं। अनुमति न मिलने की स्थिति में व्यापक जन आंदोलन की जमीन भी तैयार हो रही है। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।